अभी चल रहा है 2000 का 23 और आज के दिनों में आके अगर 20,000 में कोई laptop खड़िने के लिए सोच रहे हो तो ये बच्चो जैसा बात है बट बहुत सारे लोगों के लिए ये लीड भी रहता है क्योंकि बहुत सारे लोग पैसा इतना अर्ण नहीं करते हैं कि वो लोग 40-50,000 के laptop ले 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 खेर 20,000 के अंदर मिलने वाले टॉप 5 ऐसे laptop मैंने सिर्व आपके लिए चुनके निकाला हूँ जो की 2023 में भी आप अगर पर्चेस करते हो तो आपके लिए वैलू बर्मनी है वैसे इन laptop के अंदर आप अब 12GB तक RAM को लगा सकते हो एं साथी साथ 256GB का 1SHDB आपको इस laptop के अंदर देखने को मिल जाएगा इसके अलाब आपको 2 core 4th rates के प्रोइसर भी इस laptop में देखने को मिलते है Fast Charging Fingerprint Scanner बहुत कुछ है आगे देखते रहे हो वीडियो पता चल जाएगा नामस्कार दोस्तों मेरा नाम है जाए आप देख रहे हो टेक्नोजोलोजी हमारे चनल में ऐसे ही laptop और PC related वीडियो देखने को मिलते रहते है पुरसाद में हमारे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि बात में जाके फिर और एक वीडियो में किसी एक दिन आपके साथ मेरा मुलकात हो जाए चले आज के वीडियो में आगे बढ़ते है पहले कुछ बाते बता दू भाई बहुत ज़्यादा research किया मैंने बहुत ज़्यादा research किया और पता है कितना time जाता है research करने में दोस्तो 40,000, 50,000 या 30,000 में भी laptop मिल जाता है बड़ जब बात आता है 20,000 के अंदर कोई laptop के बारे में तो यार इसको ढूण के निकालना एक घास के अंदर सुई खूजने वाली बात हो जाता है तो मैंने बहुत ज़्यादा research करने के बाद top 5 ऐसे laptop को निकाला है तो सबसे पहले शुरुबात करते हैं नमबर 5 में आने वाले laptop से सम्में से बहुत सरे ऐसे लोग है कि एसूस के laptop लेना चाहते है 20,000 रुपिया के अंदर में भी एसूस के laptop मिलते हैं जी हाँ, अपकोर्स मिलते है एसूस के तरफ से आने वाला एसूस का ebook 12 दोस्तो 18,990 रुपिया इसका price है market में और एसूस का laptop अगर आप ढूंड रहे हो डिफिनिटली इस laptop को चेक आउट कर सकते हो यहाँ पर आपको मिलता है अपको अपने डेली टास्क आराम से निवा सकते हो क्योंकि इंटल का यह जो प्रोसेसर है इस बजेट रेंज के अंतर अपको कोई दिक्कत नहीं होगा बड़े आराम से आप अपने टास्क इससे कर सकते हो यहाँ पर जो display दिया गया है इसका size थोड़ा सा छोटा है because इसका price को देखते हो इसके display को आप justify करो यहाँ पर आपको 11.2 inch का एक HD display दिया गया है जहाँ पर IPS level का technology दिया गया है anti-glare है 45% देखने को मिल जाता है and 250 inch का maximum brightness इस display में मिल जाता है दोस्तों एक IPS level का display है आप खुदी सोच लो उपर से यहाँ पर आपको anti-glare display दिया जा रहा है ताकि रातों में काम करते हो वक्त या फिर आप पराई बगरा करते हो अब इस laptop में आपको मिल जाएगा 4GB का RAM and RAM maximum 4GB तक ही support करता है आप इसको upgrade नहीं कर सकते हो बाकि यहाँ आपको 64GB का EMC storage देखने को मिल जाता है basically EMC storage जो होते है वो phone के अंदर मिलता है तो आपको इस laptop में भी EMC storage मिल जाता है अब इस laptop के अंदर एक बैटरीन चीज है BCR के अंदर आपको Windows 10 Home pre-installed देखने को मिल जाता है don't worry आप इसमें Windows 11 पे भी upgrade कर सकते हो laptop purchase करने के बाद and इसका सबसे यादा खास चीज यह है कि इसका जो trackpad है यह बड़ा trackpad मिलता है and उसके अंदर आपको एक दो तीन चार कड़के ऐसे numbering दे गया है जोकि numpad होते है ना वही आपको trackpad के अंदर देखने को मिल जाते है so उसका आप बरे अराम से इस्तमाल भी कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं बागे इस laptop में आपको 6-7 आउस तक का बैटरी देखने को मिल जाएगा type-c port के साथ आपको यह laptop देखने को मिल जाता है design बहुत ही अच्छा है अगर आपको एसूस का कोई laptop चाहिए definitely 20 जार के अंदर इस laptop को आप चेक आउट कर सकते हो अब नमबर 4 में मैंने इस laptop को रखे है इसको रखने के बहुत सारे डीजेंस है हम में से बहुत सारे ऐसे लोग है जो कि बताते हैं हमें SSD वाला laptop चाहिए हमें यार थोड़ा ज्यादा core चाहिए thread चाहिए इनके लिए इस laptop को मैंने चूस किया तो लिनोवो के तरफ से ये laptop आता है लिनोवो का E4155 ये laptop भी आपको वही similar price range के अंदर 89,990 रुपया के आसपास में देखने को मिलता है Amazon पे इन laptop के link आपको नीचे discussion में मिलेंगे आप वहाँ से ही इनको direct order कर सकते हो कई ढूनने का जरूरत नहीं है बागे देखो इस laptop के अंदर थोड़ा समसला है जिनको Intel चाहिए वो पिछले वाले laptops ले सकते हो बड़ जिनको AMD वाला laptop चाहिए जिनको थोड़ा बहुत gaming भी करना रहता है तो इस laptop को देखो क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है AMD के तरफ आने वाला AMD का एथलॉन A3150U वाला प्रोसेसर यह जो प्रोसेसर है यह थोड़ा सब पावरफूल प्रोसेसर है बिकास यहाँ पर टू कोर फोड ट्रेट मिलता है तो यहाँ पर दो ट्रेट आपको ज़्यादा मिल जाते है साधिसा 3.3 गीगास तक का maximum clock speed इस laptop में आपको मिलता है सो ज़्यादा fast experience आपको मिलेगा बाकि AMD का Radeon Vega graphics भी आपको देखने को मिल जाता है सो Radeon Vega graphics इंटल के graphics से बहुत अच्छे होते है मैंने बहुत बार बता चुका इसके लिए ज़्यादा नहीं बताऊंगा daily task मखन की तरह चलेगा बढ़ यहाँ पर जो display है वो आपको थोड़ा सा बढ़ा मिलता है 14 इंच का anti-glare display है और यहाँ पर भी आपको 220 इंच का brightness मिलता है narrow budget सा देख सकते हो बहुत यह अच्छा display है Lenovo की colors पंची होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं देखने में यहाँ पर भी 4GB का RAM है बट इस RAM को आप up to 32GB तक expand कर सकते हो दोस्तो 32GB तक expandation का मतलब जानते हो BCR का laptop आप 50,000 में convert करने जा रहे हो तो अगर आपको need हुआ तो 32GB तक RAM आप इस laptop में लगा सकते हो इस laptop के अंदर आपको 256GB का SSD देखने को मिल जाता है आप SSD वाले option में जा सकते हो या फिर hard drive वाले option में भी जा सकते हो आपको दो type यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इस laptop के अंदर जो OAS है वो तोरह सा अलग है क्योंकि यहाँ पर DOS हो इसके साथ pre-installed आता है out of the box DOS का मतलब आपको पता ही होगा DOS के बारे में बहुत साथ लोग जानते है यह एक software है और इन में काम किया जाता है unfortunately Windows इसके अंदर installed नहीं आता है but Windows इंस्टॉल करना बहुत easy है आप YouTube में देखके आराम से सीख जाओ खड़िदने के बाद Windows को आराम से इंस्टॉल कर लेना आपको कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें up to 11 hours तक का battery backup आपको देखने को मिल जाएगा great build quality लेके आता है fast charging का support है और दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है तो smart अगर laptop चाहिए आपको slim trim सा Lenovo जैसे brand के साथ जाना चाहते हो जिसका RAM capacity बहुत ही जादा है तो आप इसको भी चेकाउट कर सकते हो इसका भी link आपको नीचे description में मिल जाएगा अब number 3 पे मैंने इस laptop को रखता है ये भी basically Lenovo के तरह से आने वाला laptop है दोस्तों आज की वीडियो में ज्यादा तरह laptop Lenovo का है बट number 5 और number 1 का laptop थोड़ा सा अलग है ये Lenovo का V14 IGL नाम से आता है और इसका pricing आपको Amazon के मिलता है 19,999 रूपया में मतलब 20,000 रूपया इसका पक्का प्राइज है यहाँ पर आपको मिलता है इंटल का Celeron N4020 वही सेम प्राइज सार इंटल का उसडी ग्राफिक्स 600 के साथ और यहाँ पर भी वही आपको 2.8 गिगास तक का maximum clock speed मिल जाता है तो अगर डेली टास के लिए सोच रहे हो बड़े आ नाम से आप OPEX वगरा है या फिर आप स्टूडेंटों निकाल सकते हो यहाँ पर मिलता है 14 इच का HD screen and 220 इच का maximum brightness है narrow bezel anti glare देखने का मिल जाता है और screen भी बहुत ही बहतरी ही न है आपको bezels बहुत ही कम मिलता है देखने में भी अच्छा लगता है इस laptop के अंदर दो खास चीज़ है पहला तो है fingerprint scanner दिया जा रहा है 20,000 के अंदर में वो लिनो वो ही देता है भाई ठीक है 20,000 में fingerprint scanner इस laptop में दिया है और इसके अंदर dual band wifi का भी support है dual band wifi का मतलब आपके घर मेंगा dual band router है तो वो बरे अच्छे से internet access करके आपको जो speed है बहुत अच्छी तरीके से निकाल के देगा अपना laptop इस laptop में आपको 4GB का RAM मिलता है एन अप्टू 8GB तक आप RAM को expand कर सकते हो खड़िदने के बाद कोई आपको शिकायत नहीं होगा इसमें आपको 256GB का एक SSD देखने को मिल जाता है गाइस 256GB का जो SSD है उसके साथ और ही extra slot भी आपको इसके अंदर मिल जाता है जिसमें आप अप्टू 2.5 इंच तक के SATA SSDs वगरा है या फिर hard drives वगरा है इसमें लगा सकते हो यह भी वही DOS हो इसके साथ देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं नंबर 2 पे मैंने किस laptop को रखा देखो दोस्तों नंबर 2 पे जिस laptop को रखा हूँ वो एक basically all-rounder laptop है क्योंकि सारे all-rounder laptops को मैं नंबर 2 पे रखता हूँ और एक नंबर पे उससे better वाले laptop को रखता हूँ तो मैंने रखा है लिनोबो के तरफ से गेन आने वाला लिनोबो का V15 यह आपको 19,990 रुपया में Amazon पे देखने को मिलता है इसके अंदर जो फीचर्स है मेरे को थोरा बैतरीन लगे है यह laptop आता है Celedon का N4020 Dual Core Processor लेके जहाँ पे आपको 2.8 GHz तक का वही सेम clock speed, सेम graphics देखने को मिल जाता है बट इसमें जो display है थोरा सा बड़ा display आपको मिलता है एक 15.6 इंच का HD display आपको दिया गया है एंटीक लेर है, बेजिल लेस है, 220 nits का brightness आपको मिल जाता है और direct x screen का support आपको इसके अंदर मिलता है इसका मतलब आप independently दो display, दो monitor को इसके साथ support करवा सकते हो यह feature मुझे थोरा बेटर लगा इस laptop का इसके अलाबा यहाँ पे आपको DOS OS मिलता है, pre-installed और साधी-साध 4GV का RAM है, बट यहाँ जो RAM है 2400 MHz का RAM मिलता है 4GV का DDR4, तो 2400 MHz का RAM पीचल वाले laptop से थोरा ज्यादा बेटर performance देता है क्योंकि इसका frequency ज्यादा है and up to 16 GB तल आपको slot अलग से देखने को मिलता है इस laptop के अंदर, 256 GB के SSD भी देखने को मिल जाता है ताती साथ Wi-Fi 6 का support है, Bluetooth 5.0 का support है latest वाला and security की से आप से यहाँ भी दिया गया है TPM 2.0 का security जो की बेट अलगा मेरे को इसके अलाबा ये laptop आता है Dolby Audio के साथ and 627OS तक का battery backup मिल जाएगा fast charging का support है, इसके अंदर आपको numpad भी देखने को मिल जाता है और एक 256GB वाला M.2 SSD वाला variant है जो की आपको थोड़ा ज्यादा rate में मिलता है 20,6161 रुपया के आसपास में इसका price थोड़ा हाई है, अगर आपको M.2 SSD ही चाहिए, M.2 ही चाहिए तो आप थोड़ा higher variant पे जा सकते हो, दोनों का यह link में नीचे देखे रखा हूँ दोस्तो नमबर 1 में जिस laptop को मैंने रखा है, यह थोड़ा सा भैतरीन और एक latest laptop है मैंने बहुत स्मझने के बाद इसको नमबर 1 पे रखा था यह laptop आता Infinix के तरफ साने वाला Infinix का Inbook X1 Neo इसके अंदर जो जो features है आपको कोई भी laptop में इस price के अंदर नहीं मिलता यहाँ आपको 40 nits का Full HD IPS screen देखने को मिल जाता है दोस्तो IPS screen है, इस चीज़ को थोड़ा सा note कर लेना 100% तक का SRGB, 72% तक का NTSC का support है, anti-clear है and 300 nits का maximum brightness मिलता है मैं इसके display के बारे में जादा नहीं बोलूँगा, बहुत ही बैतरीन display है इसका बाकि यहाँ पर जो processor है वो भी तोरह सा अलग है जो processor आपको दिया गया है, यह Intel का Celeron N5100 processor है यह quad core processor है, सबसे बड़ी बात तो ही है कि पिछले वाले जितने भी laptop बता है सारे के सारे dual core थे, यहाँ पर आपको 4 core 4 threads देखने को मिल जाता है आपको 2.80 GHz तक का maximum clock screen मिलता है, Intel का UHD graphics है और जो आपको RAM मिलता है, यह 4Gb का RAM है, बट 2933 MHz का RAM है इसका frequency बहुत ही जादा है पिछले वाले laptops के मुकावले, सो यह भी मेरे को बहुत अच्छा लगा बाकि इसमें RAM को अपग्रेड आप नहीं कर सकते हो, 4Gb तक ही enough है यहाँ पर आपको Windows 11 Home देखने को मिल जाता है, प्रेइंस्टॉल जो की सबसे जादा बेटर लगा मेरे को अभी के टाइम पर, और साथी साथ Office Home Student 2021 के देखने को मिल जाता है इसके अंदर जो SSD लगा गया है, 128GB का PCI Gen 3 Series का M.2 SSD है जो की बहुत ही जादा faster और latest technology के साथ आता है हाँ, इसका जो SSD है इसको आप अपग्रेड कर सकते हो, कोई दिखकर नहीं बाकि backlight keyboard आपको देखने को मिल जाएगा, front में dual flash है जो की Infinix देता है बहुत ही अच्छा है कि Innoventa इनका है अब टू 10-11 आउस तेका battery backup company क्लेम करता है 45Wh का यहाँ पे charger भी आपको देखने को मिल जाता है adapter box के अंदर है, Type-C port के साथ आप charge कर सकते हो, fast charging का support है ये laptop Bluetooth 5.1 को लेके आता है, Wi-Fi 6 का support है blue-white दो color में देखने को मिल जाता है अब बात की जाए, pricing के बारे में तो इसका price 990 रुपया जादा है 20,000 में अगर laptop ढून रहे हो, तो किसी से भी मांग के आप 990 रुपया जादा ले लो और आग बंद करके इस laptop में जा सकते हो मैं और इक चीज़ भी बोलूँगा, जिन लोग को बहुत ही, मतलब टाइम तक काम करना है मतलब एक reputed company के साथ जाना है, laptop company में ही जाना है तो आप लोग पिछले 4 laptop में से किसी भी laptop को दे सकते हो नमबर 2 का laptop भी बहुत ही अच्छा है, यह आपको flip card में देखने को मिलता है बाकी 4 laptop आपका Amazon पे मिलते हैं, तारे laptops के link आपको नीचर discussion में मिल जाएंगे तो चलिए आज का वीडियो मैं यहाँ भी खतम करता हूँ, यह ओप आज का वीडियो आपको पस्दता होगा अगर कोई question है तो आप नीचर comment करके बता सकते हो